So hello guys, welcome back to my channel easy science classes में आज हम बात करने वाले हैं RBSE कक्षा टेंथ एंड ट्वेल्थ का Result कब आने वाला है। तो आप देख सकते हैं न्यूज, ऑफिशियल न्यूज है कि RBSE अभी अब सब चुनाव में बिजी हैं, तो 19 लाख स्टूडेंट को Result के लिए करना होगा इंतज़ार। यानी 19 लाख स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दिया था, उनको इंतज़ार करना होगा, Result में आ सकती है देरी चुनाव के कारण। तो आप देख सकते हैं 2019 में बारहवीं का परिणाम 11 अप्रैल से 19 सॉरी 2019 में लोकसभा चुनाव 11 अप्रैल से 19 मई के बीच हुए थे और बारहवीं का परिणाम 15 मई 2019 को जारी हुआ था। और इसी प्रकार 2014 में भी, वर्ष 2014 में भी 7 अप्रैल से 12 मई तक लोकसभा चुनाव हुए थे और बारहवीं का पहला परिणाम साइंस और कॉमर्स का विषयों की 8 मई 2014 को परिणाम जारी हुआ था। तो इस बार भी आप देख सकते हैं चुनाव है, तो इसमें मई के एंड में ही होगा जो Result है वो जारी। और टेंथ का भी मई के एंड में या जून के फर्स्ट या सेकंड वीक में होगा जारी। RBSE चुनाव के कारण परिणाम में हो सकती है देरी। तो आप देख सकते हैं 2019 और 2014 में भी देरी हुई थी चुनाव के कारण, लोकसभा चुनाव के कारण, क्योंकि ड्यूटी लग गई थी सभी कर्मचारियों की। और 2024 में भी ऐसा ही होने वाला है। तो आपको जो यूट्यूब पर वीडियो बनाते हैं, फेक न्यूज़ फैलाते हैं, उन पर ध्यान नहीं देना है, क्योंकि जून के प्रथम सप्ताह में या फिर मई के एंड में आपका Result आने वाला है। और यदि हम बात करें सीबीएसई की, तो 10वीं और 12वीं का परिणाम मई के दूसरे सप्ताह तक जारी होने पर आसार है, यानी 10वीं और 12वीं का परिणाम 15 मई से पहले पहले जारी हो जाएगा। तो आपको फेक न्यूज़ के बारे में मैंने बता दिया कि फेक न्यूज़ आती रहती है, आप उन पर ध्यान ना दें। और आपका Result जो है RBSE Board का, वो तो मई के लास्ट में या फिर जून के प्रथम सप्ताह में आएगा और सीबीएसई वालों का 15 मई से पहले पहले आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।